Hey guys, welcome back to the session. In this video we are going to discuss about expected argument writing topics for our CAPF Assistant Commandant 2024। अब देखो 2024 एग्जाम के लिए जो हमारे एक्सपेक्टेड argument writing के टॉपिक्स हैं वो मैंने टेलीग्राम के ऊपर प्रोवाइड कर दिए हैं, आप जाके उन्हें पढ़ सकते हैं। उन्हीं टॉपिक के अंदर से दो टॉपिक हमने ले रखे हैं जो कि मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं, बाकी सारे टॉपिक भी मैं करा दूंगा और जिनको मैं ऑलरेडी करा चुका हूं उनके लिंक आपको मिल जाएंगी, तो आप उन टॉपिक को जा करके देख सकते हैं। अभी हम देखते हैं India should have a dedicated population control policy के ऊपर हमारी argument writing क्या हो सकती है। इस वीडियो के अंदर हम दो आर्गूमेंट के बारे में बात करेंगे। पहली तो हमारी ये वाली आर्गूमेंट हो गई और दूसरी हमारी आर्गूमेंट होती है Same Sex Marriage, जो कि इसके ऊपर भी हम आर्गूमेंट इसी वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो बिना लेट किए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो इंडिया के अंदर जो हमारी Population Control Policy है ये क्यों लेकर के आना चाहिए, इसका सबसे पहला रीज़न होता है कि जो हमारी पॉपुलेशन है ना वो 2027 तक ऐसे प्रिडिक्ट करी जा रही है कि दुनिया की सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री इंडिया हो जाएगी। और इस चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम कह सकते हैं कि हमारी सरकार को एक पॉलिसी लेकर के आना चाहिए जहां पर हम फैमिली प्लानिंग के बारे में बात करें, हम लोगों को प्रमोट करें कि उनके हेल्थ सर्विसेज के ऊपर ध्यान दें कि भैया अगर ज़्यादा फैमिली मेम्बर नहीं होंगे तो आप लोग ज़्यादा क्या कर सकते हो, हेल्थ के ऊपर ध्यान दे सकते हो। छोटे फैमिली को हम इंसेंटिवाइज करें ताकि वहाँ पर क्या होगा कि लोग छोटे फैमिली बनाना पसंद करेंगे और ये पॉपुलेशन पॉलिसी ला करके हम अपनी पॉपुलेशन ग्रोथ को मैनेज कर सकते हैं। तो पहला हमारा ये रीज़न होता है कि हम सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री हो जाएंगे, इस वजह से हमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए हम चाहते हैं कि जो हमारी Population Control Policy है वो इंडिया के अंदर लेकर के आनी चाहिए। दूसरा होता है रिसोर्स मैनेजमेंट। अब देखो जो हमारे रिसोर्सेस है ना वो कैसे हैं, फिनिट है, मतलब अनफिनिट नहीं है, वो फिनिट है। और इसके लिए हमें अपने कहीं ना कहीं पॉपुलेशन को ना मैनेज करके रखना होगा ताकि हम अपने रिसोर्सेज को मैनेज करके रख पाए। जैसे कि हमारे कुछ रिसोर्सेज हैं जो कि एक लिमिटेड मात्रा में ही है, जैसे कि लैंड हो गया, वाटर हो गया, फूड हो गया, एनर्जी हो गया। अगर सोचो कि आपके पास ज़मीन है और उसमें बहुत ज़्यादा लोग आके रहने लगे तो कितना क्राउडेड हो जाएगा, ना किसी को खाना मिलेगा ना कुछ, ठीक है। तो इस चीज़ों से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, Population Control Policy लेकर के आ सकते हैं, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज मैनेजमेंट करने का ऑप्शन है और इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये पॉइंट बिल्कुल सही हो जाती है। फिर हम बात करते हैं सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। देखो सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर हम क्या लिख सकते हैं।
ये एक हमारा इसके फेवर में पॉइंट जाता है कि हम इस पॉलिसी को ला सकते हैं। फिर हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि इसको बताता है कि ये क्यों आना चाहिए। ये होता है वुमेन एम्पावरमेंट। अब देखो जो हमारी वुमेन एम्पावरमेंट है ना, ये भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली रिलेटेड है पॉपुलेशन से। कैसे रिलेटेड है तो आप देखेंगे कि जो हमारी पॉपुलेशन बढ़ेगी ना, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी तो होगा क्या कि जो हमारी वुमेन है वो क्या नहीं कर पाएंगी, ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अंदर अपना हेल्प है ना वो नहीं दे पाएंगी। तो इसके लिए वुमेन एम्पावरमेंट भी नहीं हो सका, वुमेन ज़्यादा एम्प्लॉयड भी नहीं होगी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो पॉपुलेशन पॉलिसीज़ हैं अगर ये आती हैं तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, जो हमारी एजुकेशन है वुमेन का वो बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा जो हमारी वुमेन का इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है उसको बढ़ा सकते हैं, वुमेन की जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ सर्विसेज हैं इसको हम बढ़ा सकते हैं। एंड इन सभी के वजह से जो हमारी सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो उसके भी, भी एक पॉजिटिव असर देखने को मिलेगा। तो हम इस इनिशिएटिव को लेकर के आ सकते हैं, इस पॉलिसी को लेकर के आ सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं हेल्थ एंड वेलबींग की। अब जो हमारी हेल्थ एंड वेलबींग है ना, ये भी डिपेंड करती है पॉपुलेशन पे। अगर आपके घर में पाँच लोग हो, ठीक है, तो उनको मैनेज करना थोड़ा आसान है, लेकिन अगर वही पचास लोग हो ना तो उनको मैनेज करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। उनके दवाइयाँ कराने के पैसे, उनके हेल्थ के ऊपर जो आपके खर्चे है ना वो बहुत ज़्यादा आ जाएंगे। इसके लिए आप क्या करोगे, आप सस्ता इलाज ढूंढ अब इसके अगेंस्ट में कौन से आर्गुमेंट जाते हैं, देखो इसके अगेंस्ट में सबसे पहला जो आर्गुमेंट जाएगा ना वो होता है एथिकल कंसर्न। देखो एथिकल कंसर्न क्या कहता है कि जो हमारे जो पॉपुलेशन है ना वो एक इंडिविजुअल का राइट है, ठीक है, उसको आप रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी है उस पर आप रोक नहीं लगा सकते। अगर आप ऐसा करते हो तो कहीं ना कहीं उसके फ्रीडम ऑफ चॉइस के ऊपर क्या हो जाएगा, कहीं ना कहीं एक तरीके से आप रोक लगा रहे हो। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक एथिकल कंसर्न की वजह से हम कह सकते हैं कि इस लॉ को, इस पॉलिसी को हम लेकर के नहीं आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इंडिविजुअल का अपना एक राइट होता है, रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी होती है, सभी को हक है कि वो कितना बच्चा पैदा करे, वो उसकी इच्छा है, आप उस पर रोक नहीं लगा सकते। तो इन सभी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हम कह सकते हैं कि एक एथिकल कंसर्न है जिसकी वजह से ये पॉलिसी लेकर के हम नहीं आ सकते। नेक्स्ट हम बात करते हैं सोशल डाइवर्सिटी की। देखो सोशल डाइवर्सिटी कहती है कि जो हमारा इंडिया है ना, इसके अंदर अलग अलग रिलीजन के लोग, अलग अलग कल्चर के लोग और अलग अलग रीजनल नॉर्म्स होते हैं जो भी लोग रहते हैं। अगर आप जाओगे साउथ इंडिया में तो वहाँ का एक अलग नॉर्म्स है, आप नॉर्थ इंडिया के अंदर जाओगे तो अलग नॉर्म्स है, नॉर्थ इंडिया के अंदर भी आप यूपी में जाओ, बिहार में जाओ, अलग अलग तरीके के अलग अलग नॉर्म्स एंड कल्चर आपको देखने को मिल जाएंगे। और इतनी बड़ी फैमिली साइज जो है वो हमारे इंडिया के अंदर बिलोंग करती है, रहती है, तो उनके ऊपर आप एक पॉलिसी ला करके ये सोचे कि सारी जो हमारी रिलीजियस लोग हैं, सारे जो हमारे रीजनल लोग हैं, उनके लिए एक पॉलिसी बनाएं और सारी पॉलिसी, सारे लोग उस पॉलिसी को मान लें, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो सोशल डाइवर्सिटी एक पॉइंट बनाता है कि अगर आप एक पॉलिसी लेकर के आते हो पूरे हिंदुस्तान के लिए, तो हिंदुस्तान के अंदर एक बड़ी, बहुत बड़ी संख्या जो है वो रहती है जिसके अलग अलग कल्चर, अलग अलग रिलीजन, अलग अलग रीजनल नॉर्म्स होते हैं और उनके आप सेटिस्फाइड नहीं कर सकते, इसलिए इस पॉलिसी के ऊपर आप सोच भी नहीं सकते, इसे नहीं ला सकते। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोकस ऑन डेवलपमेंट। देखो सरकार से कहा जाता है, जो हमारे क्रिटिक्स है ना, वो कहते हैं कि देखो सरकार, आप पॉपुलेशन के ऊपर तो पॉलिसी लेकर के आ रहे हो, चलो ठीक है आप ले आओ, लेकिन इंडिया के अंदर जो अभी डेवलपमेंट के ऊपर बात नहीं हो रही उसका क्या? इंडिया जो है वो अभी भी अनडेवलप्ड है, इंडिया के अंदर पॉवर्टी है, इनइक्वालिटी है, lack of access of basic services, रोटी कपड़ा मकान कई लोगों को नहीं मिल पा रहा, उसके ऊपर तो पॉलिसी पहले ला लो, फिर पॉपुलेशन के ऊपर पॉलिसी लाना, यानी कि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट है हमारा डेवलपमेंट। तो डेवलपमेंट के लिए पहले आप ध्यान दो, फिर बाद में जो पॉलिसी है ना पॉपुलेशन की, वो आप लेकर के आना। ये हमारा एक अगेंस्ट पॉइंट बनता है जो कि इसके अंदर हम लिख सकते हैं। फिर आता है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन। देखो डेमोग्राफिक ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है? डेमोग्राफिक ट्रांजिशन ये कहता है कि इंडिया जो है ना अभी वो शिफ्ट हो रहा है धीरे धीरे अर्बनाइजेशन की तरफ। अभी हम क्या होते थे, गांव में रहते थे, लेकिन अब धीरे धीरे लोग जो है वो शहरों में आ रहे हैं। और जो लोग शहरों में हैं और जो लोग गाँव में हैं, आप बेसिक अंतर देखो, अगर आप शहरों में देखोगे ना तो एक घर में मुश्किल से चार से पाँच आदमी मिलेंगे, जबकि गाँव में क्या होता है कि ये नंबर जो है वो इंक्रीज हो जाता है और छः सात आठ तक के नंबर जाते हैं। तो कहीं ना कहीं कहने का मतलब ये है कि जो इंडिया है उसका एक डेमोग्राफिक ट्रांजिशन हो रहा है, तो इस समय पॉपुलेशन बढ़ेगी, लेकिन एक टाइम के बाद ना ये पॉपुलेशन खुद ब खुद जब लोग अर्बनाइजेशन की तरफ जाएंगे, लोग शहरों में जाके बसेंगे, तो खुद ब खुद जो पॉपुलेशन है ना वो कम हो जाएगी। तो सरकार को सोचने की बात नहीं है, इस पर कोई पॉलिसी वॉलिसी लेकर आने की बात नहीं है, लोग जो है वो खुद समझदार है, धीरे धीरे जब उनको होश आएगा, जब समझदार होंगे ना, जब ये ट्रांजिशन जोन पार हो जाएगा तो हमारी पॉपुलेशन खुद ब खुद डिक्लाइन कर जाएगी और एक स्टेबल पॉपुलेशन हो जाएगी। तो इसके ऊपर कोई पॉलिसी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये हम लिख सकते हैं इसके अंदर। फिर हम बात करते हैं इम्प्लीमेंटेशन ऑफ चैलेंजेस। अब देखो जो हमारे चैलेंजेस है ना, इन चीज़ को इम्प्लीमेंट करने में वो क्या होता है। देखो हमारा चैलेंजेस ये है कि अगर आप कोई भी पॉपुलेशन पॉलिसी लेकर के आते हो तो वो इफेक्टिवली लागू कैसे होगा। लागू करने का मतलब यही है कि जो हमारे सोशियो इकोनॉमिक ग्रुप है ना वो इसे चैलेंज कर देंगे। कई सारी जगहों पर ना आप उतने अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं रखते ताकि लोग जो है वो पॉपुलेशन को ना बढ़ा पाए, ठीक है। आप एडेक्वेट रिसोर्सेज नहीं दे सकते, कम्युनिटी को इंगेज नहीं करा पाओगे, तो आप कैसे कह सकते हो कि आप इस पॉलिसी को लेकर के आओगे और पॉपुलेशन रुक जाएगी? यानी कि आप जब इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करोगे ना तो उसके कई सारे चैलेंजेस आपको नज़र आएंगे, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, एडेक्वेट रिसोर्सेस नहीं है, कम्युनिटी का इंगेजमेंट नहीं है। तो इस तरीके से आप पॉपुलेशन पॉलिसी को रोक भी नहीं सकते, तो इसके ऊपर कोई पॉलिसी लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये इसके अगेंस्ट के अंडर जाता है कि हम इसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते क्योंकि बहुत सारे चैलेंजेस जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर, एडेक्वेट रिसोर्सेज और कम्युनिटी इंगेजमेंट निकल के आती है। अब देखो कंक्लूजन क्या है वो आप पढ़ सकते हैं, टेलीग्राम पे ये पीडीएफ मैं भेज दूंगा, आप आराम से जाना, तसल्ली के साथ इस पीडीएफ को पढ़ लेना। मैं जो कीवर्ड है उन्हें आपको बता देता हूं ताकि अगर आप वो पीडीएफ नहीं भी पढ़ पाते तो कहीं ना कहीं ओवरऑल आपके दिमाग में ये चीज़ें ज़रूर से रहेंगी। अब हम बात करते हैं Same Sex Marriage के बारे में। अब देखो same sex marriage important topics क्यों है? अब ये इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए है क्योंकि जो हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है ना, उसने मना कर दिया था कि भैया हम इंडिया के अंदर Same Sex Marriage को रिकॉग्नाइज नहीं कर रहे हैं। अब देखो इसके आर्गूमेंट के अंदर क्या जाएगा, अगर इसके फोर पॉइंट की बात करी जाए ना तो इसके फोर पॉइंट में हम क्या लिख सकते हैं। जो सबसे पहला हम फोर पॉइंट लिख सकते हैं ना वो हमारा होता है कि अगर आप अपने कल्चर एंड रिलीजियस को, ठीक है, अगर आप अपने कल्चर एंड रिलीजन को बचा के रखना चाहते हैं, अगर आप उसको कंसीडर करते हैं तो इस चीज़ को भारत के अंदर नहीं लाना चाहिए, क्योंकि हमारा टॉपिक है same sex marriage should not be legalised in India, यानी कि Same Sex Marriage को भारत के अंदर लीगलाइज नहीं होना चाहिए। तो नहीं होने के पक्ष में आपको आर्गुमेंट लिखने हैं। तो सबसे पहला हो जाएगा कि जो हमारे भारत का कल्चर है और रिलीजन है उसको हम क्या करेंगे, कहीं ना कहीं कंसीडर करके देखें तो ये जो लॉ है ना ये नहीं आना चाहिए। क्यों? क्योंकि भारत के अंदर आप देखोगे तो जो Same Sex Marriage है ना ये किसी भी रिलीजन का पार्ट नहीं है, किसी भी कल्चर का पार्ट नहीं है। तो ऐसे रिलीजियस या फिर अनकल्चरल चीज़ को हम अपने सोसाइटी के अंदर नहीं ला सकते, क्योंकि इसके वजह से सोशल अनरेस्ट हो जाएगा, लोगों के बीच में क्लैशेस देखने को मिल सकते हैं। पहला आर्गूमेंट तो ये होता है। दूसरा होता है लीगल कॉम्प्लेक्सिटी। देखो लीगल कॉम्प्लेक्सिटीज़ क्या कहती है कि भारत के अंदर ना जो कानून है वो क्या है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। अगर आप देखोगे ना, जैसे इनहेरिटेंस का आप देख लो, इनहेरिटेंस का जो कानून है, ठीक है, सेरोगेसी का जो कानून है, एडॉप्शन का जो कानून है ना, वो Same Sex Marriage couple के लिए बना ही नहीं है। तो मान लो अगर कोई Same Sex Marriage couple किसी बच्चे को गोद लेना चाहता है, सेरोगेसी कराना चाहता है, किसी को प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस करनी है, ठीक है, मान लो दो लड़कों और लड़कों ने शादी कर ली, अब उनकी प्रॉपर्टी किसको जाएगी, इसके ऊपर तो कोई है ही नहीं कानून। तो इसके वजह से क्या हो जाएगी, दिक्कतें हो जाएंगी। लीगल कॉम्प्लेक्सिटी के वजह से हम कह सकते हैं कि Same Sex Marriage को भारत में अलाउ नहीं किया जा सकता। फिर आता है कि प्रोक्रिएशन आर्गुमेंट। देखो प्रोक्रिएशन आर्गुमेंट का मतलब क्या होता है, हम मानते हैं जो हमारे, अ, भारत के अंदर जो चीज़ें हैं ना, या जो हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें हैं, वो ये कहती हैं कि शादी इसलिए करी जा सकती है या फिर शादी इसलिए करी जाती है ताकि हमारा जो वंश है ना वो आगे बढ़ पाए। बट सोच के देखो, अगर सेम सेक्स के जैसे सेम सेक्स या सेम जेंडर के लोग अगर आपस में शादी करते हैं तो फिर होगा क्या, इससे ये दिक्कत होगी कि जो वंश है ना वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, फिर शादी का कोई मतलब ही नहीं है। हमारे यहाँ शादी या रिलेशनशिप का मतलब यही होता है ताकि हमारे जो वंश है वो आगे बढ़ पाए। तो ये एक आर्गूमेंट जाता है कि इस चीज़ में वंश आगे नहीं बढ़ पाएगा, इसलिए हम इस चीज़ को अलाउ नहीं कर सकते इंडिया के अंदर। फिर आती है डेमोक्रेटिक प्रोसेस। अब देखो डेमोक्रेटिक प्रोसेस क्या कहती है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस कहती है कि the decision on whether to legalise same sex marriage should be left to the democratic process. कहने का मतलब ये है कि जो आप ये डिसीजन ले रहे हो ना कि legalise same sex marriage, same sex marriage को लीगल कर दो, ये चीज़ें ना हमको अपने ऊपर लेनी ही नहीं है। जो डेमोक्रेटिक लीडर हमने चुन रखा है, जिन लोगों को हमने लेजिस्लेचर में भेज रखा है जो कि मेजोरिटी को रिप्रेजेंट करते हैं ना, उनको क्या कर दो, इस मसले पे कानून बनाने को छोड़ दो। वो लोग जो कानून मा-, बनाएंगे हम उस कानून को क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव है ना, जो कि मेजोरिटी को लीड कर रहे हैं, उनके जो व्यूज़ होंगे, जो रिफ्लेक्ट करेंगे मेजोरिटी के व्यूज़, वो समझ के हम इस प्रोसेस को एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये सारा प्रोसेस हम उन्हीं के ऊपर छोड़ देते हैं, तो इसलिए अभी हम इसे लेकर के नहीं आ सकते। नेक्स्ट हम बात करते हैं fundamental right are not absolute. देखो कुछ लोग मानते हैं ना कि जो Same Sex Marriage है ये फ्रीडम ऑफ चॉइस है, लेकिन मान के चलो कि जो फ्रीडम ऑफ राइट है ना, या जो फंडामेंटल आपके राइट है जिसकी आप गुहार करते हो, क्या वो राइट अब्सोल्यूट है? क्या वो राइट अब्सोल्यूट नहीं है? क्यों? क्योंकि जब भी इमरजेंसी आती है तो उस राइट को विड्रॉ कर लिया जाता है, सरकार वो राइट आपको देने से मना कर देती है, एक्सेप्ट 20 एंड 21। तो ध्यान रखेंगे कि जो आपके फंडामेंटल राइट की गुहार लगाते हैं ना, कहते हैं कि ये तो मेरा फंडामेंटल राइट है, तो ध्यान रखो कि भैया ये अब्सोल्यूट नहीं है और इस चीज़ को आप नहीं लेकर के आ सकते। इसके लिए आप ये क्या कर सकते हो, फेवर के पॉइंट में लिख सकते हो कि भैया जो फंडामेंटल राइट है वो अब्सोल्यूट है ही नहीं, तो आप कैसे कह सकते हो कि Same Sex Marriage को भारत में लागू कर दिया जाए। तो इसके अगेंस्ट के अंदर ये पॉइंट जाता है जो कि फेवर करता है कि भैया ये चीज़ नहीं आनी चाहिए। फिर हम बात करते हैं आर्गूमेंट जो कि हमारे अगेंस्ट में होते हैं। देखो अगेंस्ट के आर्गूमेंट हमारे होते हैं कि सबसे पहला होता है डिनाइल ऑफ इक्वलिटी। जो एल बी जी टी है ना, वो कहते हैं कि भैया हमारे साथ ना आप इक्वलिटी नहीं कर रहे हो, हमारे साथ आप समान व्यवहार नहीं कर रहे, हमें कपल की तरह व्यवहार चाहिए और वो आप हमसे कर नहीं रहे, जबकि हमने भी शादी करी है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आप लिख सकते हो कि एक डिनाइल ऑफ इक्वलिटी हो जाती है जब आप इनको रिकॉग्नाइजेशन नहीं करते, जब आप इनके शादी को लीगल नहीं मानते। फिर आता है वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट। अब देखो वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट क्या होती है, इसके अंदर कहा जाता है कि जो सेम सेक्स कपल है ना, ये कंस्टिट्यूट करते हैं कि भैया इनके साथ जो इनके ह्यूमन राइट है ना उनका वायलेशन करा जाता है, क्योंकि इंटरनेशनली लॉ तो है कि इनके ऊपर भाई आप क्या कर सकते हो, शादी वादी कर सकते हो। जैसे अगर आप देखोगे तो बहुत सारे कंट्री ने, जैसे नेपाल ने क्या करा, Same Sex Marriage अलाउड कर दिया। तो भैया अगर आप देखोगे इंटरनेशनली कई सारे कंट्रीज ने क्या करा, इस चीज़ को अलाउ तो करा है लेकिन इंडिया में नहीं हो रहा। इसका मतलब इंडिया क्या कर रही है, वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट जो है वो कर रही है। तो इसको देखते हुए हम कह सकते हैं कि इस कानून को इंडिया के अंदर भी लागू हम कर ही देते हैं। अब बात करते हैं मेंटल हेल्थ एंड वेलबींग की। अब देखो जो मेंटल हेल्थ एंड वेलबींग है ना, ये पॉइंट जाता है कि जो हमारे एल बी जी टी है ना, ठीक है, उनके साथ जो क्या होता है एक मेंटल ट्रोमा होता है, उनके साथ स्टिग्मेटाइज करती है समाज जब उनको देखती है, तो इसके लिए वो खुल के उनके साथ घूम नहीं सकते, उनके साथ बैठ नहीं सकते, ठीक है। तो इसके वजह से उनकी जो मेंटल हेल्थ है और वेलबींग है ना वो ख़राब हो रही है। इसके वजह से हम कह सकते हैं कि इस लॉ को लेकर के आ जाना चाहिए। फिर हम बात करते हैं कॉन्ट्राडिक्शन विद कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल। अब देखो जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिंसिपल है ना उनके साथ ये कॉन्ट्राडिक्ट हो जाती है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है कि सभी सिटीजन को equality, dignity and freedom of discrimination होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर देखो आप एलबीजीटी के साथ क्या हम करते हैं, डिस्क्रिमिनेट करते हैं। इन्हें हम वो राइट नहीं दे रहे हैं जो कि एक कपल को राइट देते हैं। इनके साथ हम वो इक्वल व्यवहार नहीं कर रहे हैं जो हम एक कपल के साथ करते हैं। इन्हें हम वो डिग्निटी नहीं दे रहे जो कि ये डिग्निटी डिजर्व करते हैं। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इन्हें इस चीज़ के लिए अलाउ कर देना चाहिए, इस शादी को लीगल कर देनी चाहिए। फिर हम बात करते हैं स्टिग्मेटाइज एंड डिस्क्रिमिनेशन। अब देखो समाज के अंदर ना इनको लेकर के काफ़ी ज़्यादा स्टिग्मेटाइज है और डिस्क्रिमिनेट किया जाता है इन्हें। अगर सरकार ऐसे कानून लेकर के आती है जिसके वजह से इनके शादियों को लीगल कर दिया जाएगा तो ऐसी कोई भी डिस्क्रिमिनेशन या फिर स्टिग्मेटाइज आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो I hope ये जो पूरा का पूरा दो हमारे आर्गूमेंट थे ना आपको समझ में आए होंगे। यार बताना आपने जो रिपोर्ट राइटिंग करी थी ना उसके सारे वीडियो आपने देख लिए या नहीं देख लिए। कोई टॉपिक ऐसे हैं जो आपको समझ में नहीं आया जिसके ऊपर आप रिपोर्ट चाहते हो ना, वो भी आप कमेंट करके बता देना। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।